तो वेल दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत Electronics Limited Stock के बारे में, बेल स्टॉक के बारे में तो अभी के टाइम स्टॉक में एक बहुत ही अच्छा कासा performance हमें देखने को मिला है Elections के बाद एक बड़ा dip हमें नजर आया बट उसी के साथ सा reversal भी हुआ बट अगभी के टाइम अगर आप दिखेंगे न जो Elections से एक दिन पहले 3 जून को जो कंपनी ने High लगाया था उस High को अगयान इस्टॉक हमें ब्रेक करते बे नजर आ रहे हैं 317 रुपे का एक important breakout जो ने अगर level टूटा तो ये breakout हो जाएगा तो वही आप चेक कर सकते हो आज की दिन एक अच्छा कासा performance समय देखने को मिला जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो 5 जून को मैंने यह आपको update दिया था यह जो stock है यह भी अपना यहाँ पर इसकी stock के उपर आपको बस नजर रखने थी जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यह अपने breakout के बहुत करीब है इस stock पर आपको नजर रखना है तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो यह almost आपको मैंने update दिया था 320 रुपे के price पर जो किसका यहाँ पर breakout होने वालत है और breakout हुआ अभी के टाइम अच्छा कासा performance दिखा रहा है तो आप चाहे तो टेलिग्राम में भी जोइन हो सकते हो लिंक आपको description में मिल जाएगी जहाँ पर latest breakout stocks जो है वो बताया जाते है education view के साब से अभी के time जो है दोस्तों यहाँ पर बेल में आगे अपना क्या view रहना चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा मेरा यहाँ पर personally क्या view है बेल में वो भी हम मैं आपके सामने share करूंगा last one month में हमें 18% की तेजी देखने को मिली है last 6 month में 82% and one year में दोस्तों 172% तक के returns मिले बेल ने हमेशा हमें अच्छे return दिये है maximum अगर आप देखेंगे तो एक लाग 52,000 परतिसत तक के returns जो है company ने हमें निकाल के दिये तो यह बहुत ही बड़ा return है जो कि last 25 year, 30 year में company ने हमें बना के दिया जो कि बहुत बड़ा return है अगर बेल में दोस्तों आज का trading data देखा जाए तो यहाँ पर stock आपका open होता है 318 रुपे, 325 रुपे का low लगाता है 335 रुपे तक का high लगाता है वही अगर मैं volumes के बात करूँ तो 7 करोट share का volume होता है जिसमें 2300 करोट रुपे के value के share यहाँ पर trade होते है बट यहाँ पर अगर delivery की बात की जाए तो वो भी अच्छी है अगर आप देखेंगे तो railway में अभी गडाइम हमें क्या देखने को मिला एक बहुत बड़ा jump आया उसके बाद delivery जो है वो एकदब drop हो गई बट defense में अभी build में देखेंगे तो drop अभी बड़ा jump आया नहीं है delivery अच्छी उठाई जारी है मतलब की जो मतलब maximum लोगों को ये भरोसा है की आगे बड़ा jump आ सकता है इसलिए वो add कर रहे है तो यहाँ से build में मुझे ऐसा लग रहा है कहीं न कहीं जो ये data store है न वो data build भी दिखाएगा आने वाले time में एक अच्छा सा potential दिखागे एक अच्छा सा यहाँ पर moment दिखा के तो देखे दोस्तों अगर हम किसी भी stock में swing trade करते है न तो उसके सासा chart जो है वो तो important है बट उसी के सासा हमारे लिए ये भी important है company के financial अगर company के financial अच्छे है और swing trade में हमारा setup बन रहे है तो वो stock rocket भी बन सकता है अभी के time bill की बात की जाए company का performance हमें अच्छा देखने को मिल रहे है company यहाँ पर defense में भी है और semiconductor में भी हमें देखने को मिल रहे है market cap इसका हो चुका है 2,45,000 करोड का stock का PE है 61 का ROC ROE की बात की जाए तो 34% 26% आकड़े यहाँ पे better है company की जो growth हो रही है revenue and profit में वो बहुत ही तेजी से हो रही है वही अगर आप यहाँ पे company के comparison में देखेंगे तो अपने segment में पहले इस्थान पे है और valuation के इसाब से सबसे lowest इस्थान पे अगर आप देखेंगे Apollo Microsoft का जो PE ratio है वो है 100 का DCX का कितना है 70 का, data patterns का कितना है 100, बट bill का कितना है, सिरफ और सिरफ 60 का ही है अगर आप यहाँ पे देखेंगे company का return on capital in blood, जो की growth यहाँ पे कितनी है पहली बात तो यह value के साबसे सस्थे value पे मिलता है, दूसरी बात अगर growth की बात की जाए तो यहाँ पे सबसे तेज growth इसकी है इन 4 कंपनियों में से, उसी के साथ साथ यहाँ पे dividend की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा dividend भी यह देता है मतलब overall आखड़े हमें बहुत ही अच्छे देखने को मिल रहे है, अगर बात की जाए company के revenue की, तो revenue अभी के time all time high पे है 3,985 क्रोड जो की all time high पे है, balance it company की मजबूत हो रही है, debt free company है, debt handy और assets company के बढ़ रहे है अगर बात की जाए company के Q1 के data की, तो company के Q1 के results हमें देखने को मिलेंगे 29 July को, जो की company ने date publish कर दी है जो की almost यहाँ पे budget से 5-6 दिन बाद में results भी देखने को मिल जाएंगे, अगर अच्छे है आए तो फिर वहाँ पे भी momentum मनेगा, promoters की holding अच्छी है, FIDI वाले उसकी holding अच्छी है public की holding यहाँ पे normally हमें देखने को मिल देखने को मिल यह कम है, जो की बहतरी ने, अच्छा बात यह है कि public की holding यहाँ पे कम है तो दोस्तो बिल की अगर बात की जाए तो यहाँ पे अभी के time financially हमने देखा company ने बहतरीन किया है और आगे भी maybe company अच्छा कर सकती है अभी यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो बिल में हमने क्या देखा कि जब जब एक breakout हुआ है ना, momentum stock में बना है जब जब breakout हुआ है तब तक एक rally बनी है, past के data के हिसाब से अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो हमें क्या देखने को मिला, कि यहाँ पर यह एक level है, stock का तो यहाँ पर stock में हमें breakout देखने को मिला, यानि stock यहाँ पर जब करते वे नजर आया सेकेंड जो level है अगर मैं आपको दिखा दू, तो वो level दोस्तों निकल के आ रहा है, यह level resistant, resistant का breakout हुआ, एक अच्छा कसा jump आया, resistant के breakout के बाद 10 से 15% जम गया, उसके बाद अगर आप दिखेंगे, यह resistant बन गया आगें, तो इसका जैसे ही breakout हुआ, stock breakout के बाद अच्छा jump किया, वही सेम चीज, यहाँ पर यह resistant बन चुका, इसका level break किया, stock rocket बना, उसके बाद अगर आप दिखेंगे, तो यहाँ पर यह resistant बना हुआ है, इसका level break होते ही momentum आ सकता है, यह यहाँ पर मेरा मानना है, तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं कि आगे मेरा यहाँ पर क्या view रहेगा, क्योंकि almost man, दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर मेरा view क्या रहेगा, almost man अपने positions कहाँ पर बनाई, अगर उसके बारे मैं आपको बताऊं तो stock का दिखें, important level था 320, 320 का level जैसे ही breakout हुआ, मैंने अपने positions बनाई and यहाँ से अगर दिखा जाए, तो मैं यहाँ पर अपना target कौन सा लेके बैटा हूँ, फीबो नाजी के इसाब से वो मेरा रहेगा, 350 रुपेज का पहला target मेरा रहेगा, वहाँ पर मैं अपनी कुछ positions को short term के लिए score up पी करूँगा, और 370 मेरा last target है, वहाँ पर मैं अपनी all position short term purpose के इसाब से जो मैंने बनाई है, उसको मैं book कर लूँगा, तो यहाँ पर breakout हो चुगा है इस level का almost 350, 370 रुपीज तक के मैं बेल में target लेके बैठा हूँ, almost यहाँ से आपका 10% तक का upside move यहाँ पर मैं expectation करके बैठा हूँ, बेल स्टॉक में, उसके बाद क्या होगा कि यहाँ पर जाके इस परकार से अगेन retest भी तो करेगा, बट मेरा SL भी आप ध्यान रखी है, क्योंकि target के साथ सद में stop loss भी रखना पड़ता है, अगर हम market में पैसा गवाने आते तो यह भी ध्यान रखना है कि market पैसा हमसे ले भी सकता है, तो अगर मानलो market मेरा पैसा लेना शुरू करता है, तो भी मैं अपना कितना पैसा दूँगा, 320 पे, क्योंकि मैंने 320 पे अगर entry ली है, stock में अच्छा moment आ चुका है, तो यहाँ पर मैं 320 का stop loss लगा दूँगा, अब यहाँ पर अगर मानलो reverse भी किया, तो मेरा 320 पे entry थी, 320 पे exit तो मेरा loss नहीं होगा, एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे 350 चला गया, तो 330 का मैं stop loss लगा लगा, एंड 370 चला गया तो मैं अपना जो भी profit है, वो book कर लोगा, बस यही strategy के साथ मैं आगे चलूँगा, SL को drill करते र आगे दोस्तों यह only for education view के साथ से वीडियो था, किसी परकार सी positions बनाने के से पहले अपना research खुद कीजिएगा, अपने financial advisor से ज़रूर कंसर्ट कीजिएगा, क्योंकि stock market में हमें साथ difficulties रहती है, एंड ऐसे ही breakout stocks जानने के लिए मेरे telegram को भी join कर सकते हूँ, link आपको description में